हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी शाम के चार साढ़े चार बजे का टाइम है, सो सावन के सोमवार का पहला दिन है। शाम से व्लॉग मैंने शुरू करा है और आप सोचोगे मैं ये क्या बना रही हूँ। आज हमारे यहाँ बारिश भी हुई है, मैंने कल के व्लॉग में शायद बताया था, तो मन बहुत खुश हो गया, मतलब कि सावन का पहला सोमवार और बारिश होनी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, होती भी है, मतलब सावन में तो बारिश तो ज़रूर पक्का होती है। और तो इसी खुशी में मैं, हमारे हरियाणा में बनते हैं पूड़े, तो आप लोगों ने बहुत बार मेरे व्लॉग में देखा होगा। तो पूड़े बनते हैं, गुलगुले बनते हैं, सवाड़ी जो है वो बनती हैं। तो आज मैं गुलगुले बनाऊंगी और पूड़े बनाने वाली हूँ। और फिर बच्चे जब स्कूल से आए तो बच्चों ने डिमांड करी कि उनको पकोड़े भी खाने हैं, तो सारी चीज़ें मैं बनाने वाली हूँ। और ये जो है मैंने आप पतीले में जो पानी ठंडा करा है, ये गुड़ का पानी है। इस पानी में मैंने गुड़ मिला के और इसको गर्म करके थोड़ा ठंडा कर लिया है। और इस तरह जो मैं मिक्स कर रही हूँ चम्मच से, और चम्मच से मिक्स करते करते मेरे दिमाग से निकल गया कि बाद में मुझे अचानक से याद आया, अरे मेरे पास तो वो अगारो का six in one hand blender है, जिसमें मशीन से आसानी से जो है पूरा का पूरा आटा जो है बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। जितना जैसा, क्योंकि ना जब गुलगुले बनाते हैं तो उसके लिए थोड़ा सा मोटा आटा रखना पड़ता है, हल्का टाइट मतलब, और जब पूड़े बनाते हैं उसके लिए हल्का पतला आटा रखना पड़ता है। तो मैं पहले टाइट बना के रखूँगी आटा और उसमें से गुलगुले बनेंगे, बाद में जो है पूड़े बनेंगे। तो ये मैं यूज़ कर रही हूँ अगारो का six in one hand blender, जिसे मैंने बाद में मुझे याद आया अचानक से, ये विस्कर का है, इसमें विस्कर है जिससे मैं आटे को बहुत अच्छे से मिक्स कर दूंगी। एक एक गांठ जो है वो फूट जाएगी अच्छे से और बहुत ही अच्छा है। रेगुलर बेस से I think एक महीने से मैं इसको यूज़ करें, आप लोगों ने देखा भी होगा। तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, क्योंकि बहुत बार बाद में सब्सक्राइबर जो नए जुड़ते जा रहे हैं पूछ हम पूछते भी हैं कि ये आपने कहाँ से ख़रीदा है। तो ये अगारो का है जो कि मैंने अमेज़ोन से ख़रीदा था। तो जी यहाँ पे सबसे पहले उतरने शुरू हो गए हैं गुलगुले। और ये क्या होता है ना, आटे के होते हैं, इसमें कुछ नहीं होता, सिर्फ आटा होता है और गुड़ के पानी से जो है इसको भिगोया जाता है, थोड़ा पतला किया जाता है और हल्के हल्के हाथों से इसको जो मतलब गुलगुले थोड़े से टाइट आटे के होते हैं और वो थोड़ा मतलब इतना टाइट भी ना हो, बस हाथ में लिया और उसको हम उसमें छोड़ पाएँ, जैसे अभी मैं छोड़ रही हूँ ना, ऐसे ऐसे छोड़ पाएँ। तो ये गुलगुले हमारे इस तरह बन के रेडी होते हैं, लेकिन इनको फूलने में टाइम लगता है, इनको पकने में टाइम लगता है, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ आटा है। तो अगर ये फूले नहीं तो अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो हमें गैस का फ्लेम भी ऐसा कुछ ऐसा ही रखना है कि ये अच्छे से जो है वो पक जाएं। और कौन कौन सावन में, अच्छा पहले टाइम पे तो क्या होता था कि हमारी दादी नानी के टाइम पे कि जो सावन की कोथली जाती थी ना लड़कियों के यहाँ पे, बेटियों के घर पे जो सावन की कोथली जाती थी उसमें यही जाते थे ये गुलगुले और सवाड़ी जो है। आगे मैं बनाऊंगी, या तो कल बनाऊंगी या मैं परसों बनाऊंगी, जैसे मुझे टाइम लगेगा उसके हिसाब से मैं बनाने वाली हूँ। तो ये सब को, कोथली में जो है वो जाता था, लेकिन आजकल नहीं जाता। आजकल तो बाहर से ही मिठाई लेते हैं, फल फ्रूट लेते हैं और तब लेके जो है वो चले जाते हैं। तो यहाँ पे जो है वो मैंने बना दिए थे। फिर बीच में मैंने थोड़ा सा रेस्ट किया, video की एडिटिंग वगैरह करी, क्योंकि हिमांक के पापा लेट आएंगे तो फिर पूड़े मैं बाद में गरम गरम बना के खिलाने वाली हूँ। और इसी बीच बच्चों ने कहा हमें रोटी नहीं खानी, हमें पकोड़े खाने हैं। तो मैंने सोचा कि बच्चों के लिए एक आलू और दो प्याज के पकोड़े बना देती हूँ। पालक होती तो और भी ज़्यादा अच्छा रहता, लेकिन फिर इतना टाइम भी नहीं था कि मैं बाहर से जाके मैं पालक वगैरह लेके आती। तो लगे हाथ मैंने फिर मैंने बच्चों के लिए पकोड़े बना दिए हैं। और पूड़े फिर थोड़ा करते करते मैं आज ये मान के चलिए चार बजे किचन में घुसी थी और किचन में काम करते करते मेरे को दस बज गए थे, क्योंकि ये जो पूरा भर के मैंने जो है वो गुलगुले बनाए थे। और गुलगुले बनाना इतना आसान नहीं है, उसके लिए पेशेंस की ज़रूरत होती है, ध्यान से पकाना पड़ता है, टाइम टाइम पे देखना पड़ता है गैस तेज़ है, मंदी है, मीडियम है, कैसे क्या कुछ है। और फूलने चाहिए गुलगुले, फुलावट आती है ना उसमें तो अंदर का जो आटा होता है ना वो बहुत अच्छे से पक जाता है, नहीं तो उसमें जो है गांठें रह जाती हैं। तो ऐसे बहुत अच्छे से पकाने पड़ते हैं। तो अभी जो है लगे हाथ हिमांक के पापा भी आ गए थे और ये करीबन साढ़े नौ का टाइम था और मैं बना रही हूँ पूड़े, सबके लिए बनाऊंगी। और मुझे तो सच बताऊं, जो वो कहते हैं ना कि शादी ब्याह में हलवाई तो है सूंघ सूंघ के वैसे ही <laughs> थक जाता है, पेट भर जाता है उसका और खाना खाने का मन नहीं करता। तो और वो टेस्ट टेस्ट में ही जो है वो पेट भर जाता है कि हाँ ये चख लूँ, उसमें नमक मिर्च ठीक है कि नहीं, वो मैं चख लूँ। तो मेरा भी हाल कुछ ऐसा ही था, चखने चखने में मेरा पेट जो है वो भर गया था। और अभी मैं आपको मिल रही हूँ नेक्स्ट डे मॉर्निंग। हिमांक वरुण जो है वो स्कूल चला गया है और अभी मैंने हिमांक को उठा दिया है। और आज मैं बाद में नहाऊंगी, थोड़ा सा आज मैं सुबह किसी और काम में बिजी थी तो मैं नहाई नहीं थी, तो फिर मैंने सोचा कि झाड़ू पोछा करने के बाद ही नहाऊंगी, क्योंकि क्या है ना कि एक चीज़ और कल मुझे कल ही पता चली जो कि मुझे नहीं पता थी कि या तो आप जब मंदिर जाते हो ना, या तो झाड़ू पोछा करने से पहले, झाड़ू पोछा करने के बाद नहाओ, ठीक है, या मंदिर से आने के बाद आप झाड़ू पोछा करो। तो मुझे वो कंसेप्ट मुझे समझ नहीं आया, लेकिन फिर भी मैंने इस चीज़ को माना और इसलिए आज मैं थोड़ा लेट ही नहाऊंगी। लेकिन कल जो है आ, कल मैं थोड़ा सा रूटीन में चेंज करके झाड़ू मैं सुबह उठते सबसे पहले झाड़ू लगा लूँगी और पोछा चाहे मैं मंदिर से आने के बाद लगाऊँ, क्योंकि नहाने के बाद जब मंदिर से वापस आऊँ उसके बाद ही पोछा लगेगा। या मैं फिर थोड़ा और इतना जल्दी उठ जाऊं कि झाड़ू और पोछा दोनों चीज़ें मैं सुबह वरुण का लंच बनाने से पहले ही तैयार कर लूँ। और किस किस ने सावन के व्रत रखे हैं, कौन कौन कैसे कैसे जो है वो कर रहा है और कितनी एक्साइटमेंट है, ज़रूर जो है वो मेरे साथ शेयर करना। अच्छा, ना एक कमेंट आया था कि एक ना सब्सक्राइबर है हमारी, तो वो मेरी वीडियोस देखती हैं और वो हम मेरे मेरी कॉलोनी से ही हैं, ठीक है। तो वो है, उनका कमेंट आया था कि वो अपनी बेटी को एलन में छोड़ने के लिए जाते हैं, इंस्टीट्यूट है हमारे यहाँ पे, तो वो गली नंबर दो पे पड़ता है, मेरी कॉलोनी में गली नंबर दो पे पड़ता है। वो एड्रेस पूछ रही थी और मतलब वो बता रही थी इस टाइम पे ऐसे है, तो उनको शायद समझ नहीं आया। तो हम मेरा पड़ता है गली नंबर तीन में पड़ता है।
तो गली नंबर तीन में बीच सी में आके पड़ता है। तो जी आप मैंने मैंने अपना फ़ोन नंबर सबको दे रखा है, आप आना चाहते हैं तो घर पे आके मिल सकते हैं। और न आपका और मेरा घर तो बिल्कुल एक गली की दूरी पर ही है, ज़्यादा दूर नहीं है। तो फ़िलहाल जो है हिमांक को उठा ही दिया था मैंने और यहाँ पे तैयारियाँ चल रही हैं, झाड़ू मैं लगा रही हूँ और वरुण को अभी हिमांक को रेडी करूँगी। वरुण को आज इसके पापा ही छोड़ के आए थे क्योंकि सुबह सुबह भी जो है हल्की फुल्की बारिश हो रही थी, तो मैंने सोचा एक्टिवा पे जाऊंगी, भीग जाऊंगी। तो हिमांक के पापा को मैंने उठाया, वो छोड़ कर आया। और इसी बीच पंद्रह बीस मिनट की जो ये मेरी बचत हुई ना, तो इसी बचत में फिर मैंने ये झाड़ू वगैरह लगा लिया। फ़िलहाल बच्चे स्कूल चले गए हैं, मंदिर से भी मैं होके आ गई हूँ। और अभी ये जो कल मैंने कपड़ों की तय बनाई थी, आप ये मान के चलो ये कल से मुझे इतना भी टाइम नहीं लगा कि मैं इनको वापस अलमारियों में लगा पाऊँ, क्योंकि कल मेरा किचन में ही कई घंटे जो है, घंटे क्या घंटों लग गए मेरे को किचन में। चार बजे मैं किचन में काम करने घुसी थी और निपटाते निपटाते सारे किचन का काम मुझे रात के दस बज गए थे। उसके बाद मैं नहाई हूँ, फिर मतलब मेरी एडियो में ना इतना दर्द होना शुरू हो गया था, हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं मतलब आगे कुछ और भी मैं वो कर लूँ या मैं अपनी वीडियो का कुछ काम कर लूँ, कुछ भी मन नहीं हो रहा था, मैं सच बताऊँ तो। फ़िलहाल अभी जो है मैं मंदिर से आने के बाद मैंने आराम करा और इन कामों में मैं लग गई हूँ। और अपना यही रहता है कि सुबह से शाम तक ऐसे ही हो जाती है और कब पता ही नहीं चलता, गर्मी है, सर्दी है, बारिश है, चाहे कुछ भी है, काम अपने हैं जो मैनेज करने हैं और अपने हिसाब से ही करने हैं, कोई बाहर वाला तो आएगा ही नहीं। तो मैं अपना टाइम निकाल के देख लेती हूँ कैसे कैसे जो है वो चीज़ें मुझे मैनेज करनी है, क्या कुछ करना है और कब मुझे कब इनमें से कपड़ों की तय। अभी जो मेरे पास टाइम है क्योंकि वरुण जो है अपनी क्लासेस के लिए गया है और हिमांक अभी सो रहा है, तो अभी मेरे पास टाइम था टाइम था तो मैंने सोचा लगे हाथ जो है प्रेस भी कर देती हूँ मैं अपने कपड़ों पे, और हिमांक के पापा के कपड़े मैं प्रेस वाले भैया को देकर आऊँगी, या तो आज देकर आऊँगी या कल सुबह सुबह देकर आऊँगी, क्योंकि आजकल जो है मेरे पास थोड़ा बहुत टाइम होता है तो ज़्यादा तो होते नहीं है कि तीन चार जोड़ी कपड़े ही होते हैं, तो मैं अपने हाथ से ही जो है वो खुद ही प्रेस कर लेती हूँ, जिसा जैसा भी मेरे से बन पाता है ना तो अपने हाथ से ही कर लेती हूँ। फ़िलहाल हिमांक सो रहा था तो इसलिए मेरे पास टाइम है, नहीं तो इस टाइम में फिर हिमांक का जो है वो स्कूल का काम वगैरह कराना होता है और भी काफ़ी सारे काम जो है वो हो जाते हैं। तो बस यही है। और I hope आप लोगों ने जो है कल का व्लॉग जो है एंजॉय करा होगा। और मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर video थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ video को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और video को ढेर सारा जो है वो शेयर भी करिएगा। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं आप लोगों के साथ अच्छे से अच्छा video जो है वो शेयर कर पाऊँ, अच्छे से अच्छा रूटीन मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ। और ये वाला जो ब्लैक सूट इसकी मैं प्रेस करूँ, इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा आई है, तो ये वाला सूट मैं अपने कलेक्शन में रखना चाहती हूँ।
मैं ज़रूर रखूँगी, जिस जिसको बाई करना है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मुझे। तो फ़िलहाल आज घर के जो है कल से लेकर अब तक मैंने ढेर सारे काम शेयर करे हैं और ये जो रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है no no onion no garlic की रेसिपी है। आप जो है अगर भोग बनाते हैं, सावन की थाली जो बनाते हैं ना, भोग वगैरह लगाते हैं, तो उसमें आप इन recipes को इंक्लूड कर सकते हो, जिसमें गुलगुले और पूड़े जो बनते हैं ना, वो रेसिपी। अभी व्लॉग एंड कर लो, यहीं पे मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट करा है लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना।